आप सभी को दिपावली की हारदिक शुब कामना आज मैं आपके लिए लेके आयूं कॉफी चॉकलेट मूज ये क्रीमी सा दिखने वाला मूज खाने में बहुत ही ज़्यादा यमी होता है इसे बनाना शुरू करते हैं चलिए सबसे पहले हम एक बावल में चार चमच कॉन फ्लॉर ले लेंगे नॉर्मल चमच ली है मैंने मेजरमेंट के लिए जिससे हम खाना खाते हैं अब मैं इसमें दो चमच चीनि एट कर दूँगी चीनि आप अपने टेस्ट क्याकोडिंग लें और अब हम इसमें हाफ चमच करिब कॉफी डाल देंगे कॉफी भी आप अपने टेस्ट क्याकोडिंग कॉफी का टेस्ट आपको कम पसंद हो तो कम कॉफी डालिए एक पिंच नमक डाल देंगे और ड्राइ इंग्रिडेंट्स को मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें दो बाउल दूद डाल देंगे दूद हमें नॉर्मल टेंपरेचर वाला लेना है ना जादा गरम ना जादा धंडा और अब हम इसमें दो चमच मलाई एड़ कर देंगे मलाई भी रूम टेंपरेचर वाली ही लिये मैंने और ये घर की बनी भी मलाई है आप डैरी की फ्रेश क्रेम भी यूज़ कर सकते हो मिक्स कर लेंगे अच्छे से इसे भी अब Ranz, हम Hersjes का चौकलेट सिरप ले लेंगे, हाफ काटोरी, उसी काटोरी के मेजरमेंट से मैंने लिया है, आप इसके बदले कोको पॉडर ले सकते हो, डैरे मिल्ट चौकलेट ले सकते हो, या चौकलेट कंपॉण भी ले सकते हो, सब कुछ थोड़ा थोड़ा डाल सकते हो, को आपकी मर्जी मिक्स कर लेंगे सबको अच्छे से और इसके बाद अब हम गैस ओन करेंगे श्लो फ्लेम पर लगातार चलाना है हमें फ्रेंड्स और इस बात का वीज़ेश द्यान रखना है कि इस पैचुला को बरतन के तले से लगा कर ही चलाना है कौन फ्लोर नीचे बैठ जाता है और साइड में भी चिपक जाता है इसलिए साइड से भी इसे निकालते जाना है और लगातार चलाते रहना है आप कौन फ्लोर के बदले कस्टेड पावडर भी ले सकते हो पर गैस की फ्लेम स्लो ही रखना है हमें और इसे चलाते रहना है यह देखिए अब 5 मिनिट में अच्छे से घाड़ा हो चुका है गैस आफ कर देना है हमें और इसे लगातारी इस तरह से चला कर ठंडा कर लेना है जब तक मिक्स हमारा ठंडा हो रहा है हम ओरियो को ग्रैंड कर लेते हैं मैंने एक छोटा पेकेट ओरियो कर लिया है और इसे ग्रैंड कर लेंगे हम इस तरह से फाइन पाउडर बना लेना है हमें यह देखिए और अब हम जो मिक्स हमारा ठंडा हो चुका है उसे चान लेंगे पूरा ठंडा नहीं हुआ है अभी यह लम्स फ्री मूज रेडी करने के लिए इसे चानना जरूरी है इस तरह से चानने पर एक भी लम्स नहीं रहेगा मूज को चानने के बाद अब हम इसे छोटी कटोरी में निकाल लेंगे और अब हम इसे फ्रीज में रख देंगे यह देखिए एक गंटे के लिए हमने इसे फ्रीज में रख दिया था अब हमारा मूज अच्छे से सैट हो गया है अब हम इसके उपर जो हमने और यू पीस के रखे थे उसे डाल देंगे गार्निशिंग के लिए और यह देखिए कित्ता बढ़िया मूज बनके रड़ी हुआ है हमारा एक कटोरी वाले मूज को मैंने प्लेट में ट्रांसफर कर दिया है आप कैसे भी सर्फ करें प्लेट में या कटोरी में इसका टेस्ट इतना गजब का है कि यह बहुत ही बढ़िया लगेगा यह 10 मिनिट में रेड़ी होने वाला मूज सभी चॉक्रेट लवर्स को बहुत पसंद आएगा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बहुत जल्द फिर से मुलाकात होगी एक नई रेशिपी के साथ तब तक हैपी दिवाली और भी वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाईए रेगुलर अपडेट के लिए